हमारे भारत सरकार 75 साल जो पूरे इंडिया स्वतंत्र होने के बाद 75 साल मना रहे और उस 75 साल में इन्होंने बताया अभी कि पूरे घर घर में फ्लैग लगना चाहिए। अच्छी बात है, ये तो प्राउड महसूस होता है। लेकिन मैं एक पूछना चाहती हूँ कि आप घर घर में फ्लैग लगाने के लिए सबको कंपलसरी कर रहे हैं, क्यों? कोरोना के टाइम पे आपने थाली बजाने को बोला, लोगों ने थाली बजाई। मेनबत्ती सिलगाने को बोला, मेनबत्ती सिलाई जाए। आज तक कोरोना भागा नहीं भागा। अभी आप फ्लैग लगा के क्या दिखाना चाहते हैं कि महंगाई कम होएगी, कोरोना भागेगा, पेट्रोल सस्ता होगा, सिलेंडर सस्ता होगा, क्या करना चाहते हैं? हर एक इंसान को ना भारत के ऊपर गर्व है। कहीं पे भी जाओ, हम भारतवासी हैं, ऐसा बोलने के लिए उनमें हिम्मत भी रहती है और बड़े जोश से भारत माता को वंदन करते हैं। मैं बोलना चाहूँगी, जो आपके MP है उनको जनगण बोलने आता है? नहीं आता है। आपके MLAs है, उनको एमएलए उनको आता है जनगण बोलना? नहीं। आज तक आपको भी आया है Dhwaj Geet बोलने के लिए? नहीं। सबसे पहले फ्लैग होस्टिंग करते टाइम पे वंदे मातरम बोलना जरूरी है और जैसे फ्लैग होस्टिंग हुआ Dhwaj Geet बोलना है। विजयी विश्व Tiranga प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा। ये आज तक कोई आपका एमएलए बोला है ना MP बोला है, किसी को पता भी नहीं है ध्वज का गीत भी है बोल के, जिनको कुछ पता ही नहीं है। आपके एमएलए को मालूम है कोई मुंह पोंछ रहा है फ्लैग से, कोई पसीना पोंछ रहा है, कोई खींचता है खींचता है, 10 बजे आके फ्लैग छुड़ा रहा है, 10 बजे फ्लैग होस्टिंग कर रहा है गोवा का मिनिस्टर। 10 बजे फ्लैग होस्टिंग करने के बाद फ्लैग भी नहीं छूट रहा है 15 मिनट तक। ये आपकी एमएलए के मिनिस्टर की कैसियत है. बाद में एक एमएलए आपका MP है, पाँव के नीचे फ्लैग डालता है. इस तरह से आपके लोग काम करते हैं और आप कहते हैं घर घर में फ्लैग होना चाहिए. अरे अगर इतनी इज्जत देनी है तो फ्लैग को दीजिएगा, पहले जनगण सिखाइएगा MP को, आपके सांसद को, एमएलए को, विधायक को, ये सिखाइएगा पहले. विजयी विश्व Tiranga प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, शान से बोलने को सिखाए. जिनको वंदे मातरम नहीं आता, Dhwaj Geet नहीं आता, फ्लैग लगा के घूम रहे हैं. यहाँ पे महंगाई देखो कहाँ तक गई है, सिलेंडर देखो सब जगह में किस तरह से लोग हाहाकार मचा रहे हैं, लोग गालियां दे रहे हैं. 75 साल पूरे हुए हैं, हम शान से कहेंगे वंदे मातरम और विजयी विश्व Tiranga प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा. जय भारत.